दोस्तों, सत श्री अकाल। तो सबसे पहले तो माफ़ी चाहूँगा कि काफ़ी लंबे समय से मैं कोई वीडियो अपडेट आपको नहीं दे पाया, कोई काम में बिज़ी होने की वजह से टाइम कम मिल पाता है। इन्फॉर्मेशन तो बहुत सारी हैं, लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर हो सके तो आप मेरा जो हमारी कंपनी का इंस्टाग्राम का पेज है the blue Orion Portugal करके, सेम नाम है जो हमारे टिकटॉक चैनल का नाम है, सेम इसी नाम से इंस्टाग्राम का अकाउंट है हमारा, और इसकी मेरे ख्याल लिंक जो है वो एक वीडियो के तौर पर अवेलेबल है। अगर हो सके तो वो आप वहाँ फॉलो कीजिए, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर दो चीज़ें हैं आप लोगों के लिए। पहला ये कि जब भी मैं किसी सेफ या किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन पे, पुलिस या जो है कोर्ट में विज़िट करता हूँ, तो वहाँ पर मैं रेगुलरली स्टेटस अपडेट कर देता हूँ कि अब मैं कौन से दिन कौन से सेफ में या AIMA में विज़िट कर रहा हूँ या कौन से कोर्ट कचहरी में मैं हूँ उस टाइम पर। तो ये आपको हमारे इंस्टाग्राम के पेज से पता लग सकता है। नंबर दो दोस्तों, अगर आप हमारे ऑफिस में कांटेक्ट कर रहे हैं, आपने कॉल्स वगैरह करी हैं और आपको कोई भी जवाब नहीं मिल रहा आगे से, आपने मैसेज भी किए हैं, तो आपने हमारे उस इंस्टाग्राम पेज के ऊपर आपने मैसेज ड्रॉप करना है अपना नाम और नंबर लिख करके, और आपको सेम डे बैक कॉल आ जाएगी और जो भी आपकी प्रॉब्लम है हम उस चीज़ को सॉर्ट आउट करेंगे कि क्या हमारे पास सोल्यूशन है उस चीज़ का। तो दोस्तों व्हाट्सएप कॉल किया करें, अगर कॉल को पिक नहीं कर रहा है तो आप उस पर मैसेज ज़रूर ड्रॉप किया करें। ऐसा ना हो कि सिर्फ आप कॉल ही करे चले जा रहे हो और मैसेज आप ड्रॉप नहीं कर रहे हैं। बोल करके, टाइप करके, जैसे भी आपको अच्छा लगता है आप उस तरह से करिए। तो दोस्तों आज की वीडियो रिगार्डिंग है कोर्ट केसेस के ऊपर, <clears throat> क्योंकि अभी हाल ही के अंदर हम पोर्तो अलेग्रे कोर्ट में गए हुए थे, क्योंकि वहाँ पर हमारे दो भाई हैं। ये न्यूज़, ये जो इन्फॉर्मेशन आप इसको बड़े ध्यान से सुनिए, क्योंकि अगर आपका केस कोर्ट में चला जाता है तो किन कारणों की वजह से आपका टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो रहा है। तो दोस्तों होता क्या है कि सबसे पहले हम इस चीज़ को समझें कि कोर्ट में किसके खिलाफ केस जा सकता है। देखिए दोस्तों, लगभग लगभग 99% जो कोर्ट में केसेस जाते हैं आर्टिकल 88 89 की फाइल सबमिशन के बाद, बायोमेट्रिक्स के बाद, वो है Fake Junta वाले। अगर दोस्तों सेफ ने ये कहा है कि आपने अपनी प्रोफाइल में फाइल लॉक करते टाइम या फिंगर्स के टाइम जो जूनता लगाया था वो फेक था। फेक से मतलब ये है कि वो जूनता ऑफिस ने इशू नहीं किया था, आपने या जिससे आपने फाइल लॉक करवाई थी उसने कंप्यूटर के ऊपर एडिट करके सबमिट कर दिया था। तो दोस्तों जो जूनता का सर्टिफिकेट है ये एक सरकारी कागज़ है, और अगर आप सरकारी कागज़ झूठा बनाते हैं या सबमिट कर रहे हैं, कहीं पर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो सीधा-सीधा क्रिमिनल चार्जेस आपके ऊपर फाइल होते हैं। तो दोस्तों जिन जिन लोगों को भी अगर Fake Junta का वजह से फाइल रिजेक्ट हुई है तो उसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि आपका केस कोर्ट में जाएगा। तो दोस्तों ये कोई डरने वाली बात नहीं है कि हमारे खिलाफ केस हो गया, ये हो गया, नहीं, कोई बात नहीं है। इस केस को हम सॉर्ट आउट करवा सकते हैं एक अच्छे वकील के थ्रू, जो हम फ़ाइन के रूप में 500, 700, 800 फ़ाइन दिलवा के जज से और हम एन ओ सी ले सकते हैं, और उसके बाद हमारा जो प्रोसेस है वो नॉर्मल हो जाता है। अब दोस्तों प्रॉब्लम क्या है, जो रिसेंटली हमारे पास केसेस आए हैं, मैं आप लोगों से दो डिस्कस करता हूँ पोर्तिलेग्रा के। दोस्तों, एक का केस हमारे एक भाई का, दिल्ली के हमारे भाई हैं, उनका केस मई 2022 में पोर्तिलेग्रा कोर्ट में गया था और आपकी लिस्बन की कोई वकील है वो इसको हैंडल कर रही थी और बार बार एक ही बात कही जा रही थी कि जी वेट करो, कोर्ट से कोई चिट्ठी आएगी, वेट करो वेट करो, और चिट्ठी तो कोई आई नहीं रही है। तो वो भाई हमारे पास आया और हमने जब उस लॉयर को रिक्वेस्ट कर दी कि भाई अब तुम केस छोड़ दो, अब हम इसको डील कर रहे हैं, तो वो केस छोड़ भी नहीं रही थी। तो दोस्तों लगभग तीन महीने हमको इसी चीज़ में खपते हुए निकल गए कि भी हमें किसी तरह से केस पता चले भी अब तक क्या प्रोग्रेस हुई है। तो दोस्तों तीन महीने बाद फाइनली जज की रीडर से बातचीत करके, जज से बातचीत करके हमको केस पता लगा और हमने जो लास्ट केस देखा था वो है सितंबर 2023 में। और दोस्तों हम लोग भी और जज खुद भी, क्योंकि जज को फाइल देखनी पड़नी थी, वो खुद इस चीज़ से लेकर के हैरान रह गया कि मई 2022 से केस चल रहा है, अक्टूबर 2022 में सेफ ने, इंस्पेक्टर ने जिसने केस फाइल किया था, उसने अब रिक्वेस्ट किया था जज को कि भाई मुझे और टाइम दिया जाए, भी मैं काम की वजह से नहीं कर पाया हूँ। तो उसको चार महीने और दिए गए, यानी कि फरवरी में ये केस ख़त्म हो सकता था अगर वो वकील एक्टिवली काम करती, यानी कि सितंबर 2023 तक लगभग सवा साल तक उसने कुछ भी नहीं किया था और जो चीज़ मार्च में ख़त्म हो सकती थी वो अभी तक चल रही है। तो फाइनली हमने फिर जज के थ्रू उसको हटवाया केस से और जज के थ्रू हमने कह करके हियरिंग करवाई है। अब लेटर रिसीव होगा और हमारी उनकी पेशी करवा के हम इस चीज़ को ख़त्म कर देंगे। और दूसरा केस भी पोर्तिलेग्रा का ही था, जहां पर जनवरी 2021 से केस चल रहा है और जो आपके वकील हैं पुर्तगाल में या लिस्बन में बैठे हैं, वो कह रहे हैं जी कोर्ट से चिट्ठी आएगी, कोर्ट से चिट्ठी आएगी, कोर्ट से कोई चिट्ठी नहीं आई और तीन साल होने वाले हैं इस केस को। उनकी भी हमने हियरिंग की रिक्वेस्ट अब डलवाई। यानी कि दोस्तों अगर आठ महीने के अंदर अंदर आपको कोर्ट से कोई भी चिट्ठी रिसीव नहीं होती है तो आपका जो कोर्ट का जो वकील है वो जज को रिक्वेस्ट करके विजिट करके उस कोर्ट के अंदर इस चीज़ को जल्दी सॉर्ट आउट करवा सकता है, क्योंकि आठ महीना मैक्सिमम टाइम है कोई भी केस को ख़त्म होने के लिए। तो दोस्तों अगर आपके ऊपर भी कोई इस तरह के चार्जेस हैं और आप आठ महीने से ऊपर टाइम हो चुका है और आप अभी भी कोई चिट्ठी का इंतज़ार कर रहे हैं तो अपने वकील को लेकर के तुरंत जाइए, कोर्ट में विजिट करिए और उसको बोलिए कि भाई अब तक हमें कुछ रिसीव नहीं हुआ तो आप हम इसकी जल्दी से जल्दी हियरिंग करवाना चाहते हैं, तो वो इस रिक्वेस्ट को फॉरवर्ड करेगा और आगे हम लोग बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों ने इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना है कि अगर आपके ऊपर किसी भी तरह के कोई क्रिमिनल चार्जेस कोर्ट में पड़ रहे हैं तो हम आठ महीने तक इंतज़ार कर सकते हैं। अगर उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ तो हमको एक्टिवली इस चीज़ को हैंडल करके हम इसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। दोस्तों हमारे पास काफ़ी केसेस हैं, वियना दा कास्तेलो के भी हैं, कास्तेलो ब्रांको के भी हैं, पोर्तिलेग्रा के भी हैं, टावीरा के भी हैं, और हम इन चीज़ों को जल्दी से जल्दी सॉर्ट आउट करवा के, हियरिंग करवा के और फाइन डलवा के हम इसको एन ओ सी हम ले सकते हैं। दोस्तों इस चीज़ का बहुत ख्याल रखें। अव्वल तो पहले आपने इन चीज़ों से बचना है कि हमारा किसी भी तरह का कोई फेक डॉक्यूमेंट ना हो। अगर बाई चांस कुछ ऐसा निकल आया तो डरने की बात नहीं है, एक अच्छे लॉयर के थ्रू हम इस चीज़ को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। दोस्तों नमस्कार।